बारिश की बूंदें भले ही छोटी हो, लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। ठीक उसी प्रकार हमारे छोटे छोटे प्रयास हमारी जिंदगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। हेलो गाइस, मैं लव प्रकाश गोम में आप सभी का welcome करता हूं यूट्यूब चैनल CAPTAIN AGRO पे। गाइस, जैसा कि आप सबको पता है कि काफी टाइम से आपकी क्लासें नहीं चल रही है। सबसे पहले इसके लिए मैं आपसे माफी चाहता हूं, बट अब क्लासें कंटिन्यू होने वाली हैं। जो टॉपिक मैंने छोड़ा था वहीं से मैं कंटिन्यू करने वाला हूं। जैसा कि आप सबको पता है कि agriculture के अंदर मैंने आपको animal husbandry वाला जो टॉपिक है उसको स्टार्ट किया हुआ है, अब हम उसको कंटिन्यू करने वाले हैं। आइए देख लेते हैं कौन-कौन से टॉपिक है जो मैं आपको पढ़ा चुका हूं और अब हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले मैंने animal husbandry के अंदर आपको बेसिक बताया था कि animal husbandry क्या है, इसमें क्या-क्या आता है, कौन-कौन से सब्जेक्ट हमें पढ़ने हैं, कौन-कौन से टॉपिक हमें पढ़ने हैं, कितने-कितने क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। इसमें सबसे पहला टॉपिक हमने लिया था breeds of cow. Breeds of cow ये वाला टॉपिक मैं आपको कंप्लीट करवा चुका हूं। करीबन करीबन आपके सिलेबस के अंदर 9 ब्रीड हैं, मतलब 9 नस्लें हैं, ये आपको पढ़ा चुका हूं। मैं इसलिए बता रहा हूं आप इनको एक बार रिवाइज कर लेना ताकि सब तरोताजा हो जाए और जब मैं आपको पढ़ाऊं तो आप क्लास में आंसर दे सको। आओ आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमने इसके बाद मेजर टॉपिक लिया था breeds, breeds of buffaloes, breeds of buffaloes. और बफेलोज वाला जो टॉपिक है इसको भी मैं आपको कंप्लीट करवा चुका हूं। करीबन करीबन इसमें आपके 6 भैंस की नस्लें दे रखी है, ये नस्लें मैंने आपको पढ़ा दी हैं। और इसके अलावा बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ बफेलोज, भैंस की सामान्य जानकारी, भैंस कितने प्रकार की होती है, गुणसूत्र संख्या कितनी होती है, ये सब कुछ मैं आपको बता चुका हूं। इसके बाद अगला टॉपिक मैंने स्टार्ट किया था breeds of goat, breeds of goat. और शायद जो गोट है वो jet के सिलेबस में नहीं है, बट इसको भी मैंने आपको पढ़ा दिया है। इसमें हमने 4 नस्लें पढ़ी हैं। इसके बाद अगला टॉपिक मैंने स्टार्ट कर दिया था ब्रीड्स, breeds of sheep, और इसके अंदर इसकी एक क्लास लगी I think, जिसमें मैंने आपको इसके बारे में बेसिक जानकारी वाला जो वीडियो है, बेसिक इंफॉर्मेशन, ये मैंने आपको बता दी है। अब हम इस क्लास को कंटिन्यू करने वाले हैं, मतलब क्लास आपके animal husbandry क्लास 7 के नाम से होगी। उसके बाद जो भी क्लास आएगी वो animal husbandry class 8, class 9, class 10, इस तरीके से सीक्वेंस चलेगा। तो आपको क्या करना है, जो भी पहले मैंने पढ़ाया है उसको आपको कवर करना है, कंप्लीट करना है। उसी के बाद में सपोज करो अगर आपने 8वां वीडियो नहीं देखा है तो आपको 9th समझ में नहीं आएगा। पहले आप 8वां देखें, उसके बाद 9th number का देखें, सीक्वेंस पकड़ के आपको चलना है। तो एक बार आप सभी स्टूडेंट जो हमारा लास्ट वीडियो था animal husbandry क्लास 7, जिसके अंदर बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ sheep है, उसको आप कंप्लीट कर लेना।
और आज मतलब इसके बाद जो क्लास आने वाली है उसमें मैं आपको पढ़ाऊंगा breeds of sheep. तो अगला टॉपिक हमारा क्या हो जाएगा, breeds of sheep हो जाएगा। इसके अंदर करीबन करीबन आपके सिलेबस में आठ नस्लें हैं। कितनी नस्लें हैं? आठ नस्लें हैं। एक एक नस्ल को मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। लास्ट वीडियो में नस्लें याद करने की ट्रिक मैंने आपको बताई थी, आओ एक बार फिर से देख लेते हैं ताकि जब आप अगली क्लास पढ़ो तो आपको नस्लें याद हो जाएगी। क्योंकि एक बेसिक सा क्वेश्चन आता है कि बताइए इनमें से कौन सी गाय की नस्ल है, इनमें से कौन सी भेड़ की नस्ल नहीं है। सपोज करो अगर आपको नाम ही याद नहीं है तो फिर आप आंसर कैसे दोगे। इसलिए सबसे बेसिक यही होता है कि आप नस्लों के नाम याद कर ले, क्योंकि एग्जाम के अंदर एक से दो क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिनमें सिर्फ और सिर्फ नस्लें दी जाती है। तो आओ भेड़ की नस्लें एक बार मैं आपको फिर बता देता हूं कितनी नस्लें हैं सिलेबस में। आठ नस्लें हैं। उनको याद करने की एक सिंपल सी ट्रिक है। ट्रिक क्या थी तो देखो, हमने कहा था कि मामा, क्या बोला था हमने, मामा चोकरो, मामा चोकरो अवी अवी, क्या बोला था मेरे साथ बोलो, मामा चोकरो अवी अवी कहाँ गयो, जैसलमेर, जैसलमेर में गयो। कहाँ गयो चोकरो? अभी अभी जैसलमेर में गयो। अच्छा ये पता नहीं है किस लिए गयो, ठीक है। तो इससे आपको भेड़ की नस्लें याद हो गई कौन कौन सी है। पहले माँ का मतलब मैंने आपको क्या बताया था, मारवाड़ी आपको याद रखना है। हमारे राजस्थान के अंदर सबसे ज्यादा जो भेड़ की नस्ल पाई जाती है वो कौन सी है, मारवाड़ी है। जब एक एक नस्ल को पढ़ेंगे तो इनके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है सारी की सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। दूसरे माँ का मतलब क्या होता है, इससे हमने देखा था मालपुरा नस्ल है, और मालपुरा नस्ल हम इसके बाद पढ़ने वाले हैं। अभी सिर्फ नाम याद करवा रहा हूं। इस पहले चौका मतलब आपको क्या याद रखना है, चोकला याद रखना है, हो जाएगा, इजी है। इसके बाद करो से आपको याद रखना है कराकुल। क्या याद रखना है मेरे दोस्त, कराकुल याद रखना है। इस पहले अवि का मतलब याद रखना है अवि वस्त्र, और दूसरे अवि का मतलब क्या याद रखना है, अविकालीन। और यहां से सुपरवाइजर में भी क्वेश्चन आया है, इन दोनों नस्लों को किसने विकसित किया है, C S W R I, central sheep wool research institute Avikanagar Tonk में है, याद रखना। इसके बाद जैसलमेर से क्या याद रखना है, अरे बहुत इजी है, जैसलमेरी याद रखोगे। क्या याद रखोगे, जैसलमेरी याद रखोगे। और इस में से क्या याद रखना है, अरे मेरीनो को भला कोई भूल सकता है, मेरीनो। और सर गयो से क्या याद रखे, अरे जो गया है उसको आज दिन तक किसने रोका है, हम भी नहीं रोक सकते। इस पे अपवाद लगा देना, इसका ट्रिक में कोई भी मीनिंग नहीं है, याद रखना। एक तो गयो से आप कोई नस्ल बना दो, गाय गई इस तरीके से, ठीक है, ऐसे आपको नहीं बनाना है। टोटल आपके सिलेबस में कितनी नस्लें, one two three four five six seven eight, ये आठ नस्लें हैं। आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको इन नस्लों को पढ़ाने वाला हूं, तो एक बार आप इसके पहले के वीडियोस जरूर देखें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आप में से कौन-कौन क्लास के लिए रेडी है, ताकि मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए क्लास लेकर आऊं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। हम मुलाकात करेंगे अगली क्लास में, तब तक आप सभी को मेरा राम राम, नमस्कार, जय जवान, जय किसान, जय हिंद फ्रेंड, बाय बाय।